सो हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का इस चैनल पर। सो स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करने वाले हैं या आज बोल सकते हैं हम सीखने वाले हैं एक नया एक्सरसाइज। लास्ट टाइम का जो लेक्चर था जिसमें मैंने एकदम आसान भाषा में, आसान तरीके से और डिटेल में आपको कंडीशनल, बाय कंडीशनल से रिलेटेड पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट बता दिया था। सो बच्चों, आज हम कंटिन्यू करने वाले हैं उसी चीज को और सबसे पहले हम लोग सॉल्व करेंगे 1.4। थोड़ा 1.4 लेंदी एक्सरसाइज है, इसमें लगभग पांच क्वेश्चन है, 1 2 3 4 5 और हर क्वेश्चन में सब क्वेश्चंस हैं। तो एक एक करके हम स्टार्ट करेंगे, ठीक है स्टूडेंट्स? चलो स्टार्ट करते हैं। सो आप सभी को आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा एक्सरसाइज 1.4। सो एक्सरसाइज 1.4 में क्या लिखा है? Write the following statement in symbolic form, right? Just एक मिनट, या so guys, write the following statement in symbolic form. थोड़ा सा इसको मैं बड़ा करता हूं, यस। तो बच्चों, write the following statement in symbolic form ये आपको दिया गया है और मतलब देखो, आपने ऑलरेडी पहले से ही सिंबॉलिक फॉर्म में कैसे कन्वर्ट करते हैं वो सारी चीजें तो आप सीख लिए हो। चलो उसी कंटिन्यू करते हैं। तो मैंने आपको बोला है सिंबॉलिक फॉर्म में कन्वर्ट करते समय मेक श्योर that कि हमेशा आप पॉजिटिव स्टेटमेंट ही कंसीडर करना है, राइट right? कभी भी नेगेटिव स्टेटमेंट कभी भी कंसीडर मत करो। मतलब अगर स्टेटमेंट में not and all ये सब दिया गया है ना, तो आप स्टेटमेंट हमेशा पॉजिटिव ही कंसीडर करो। देखो कहीं कहीं पे आएगा, मैं आपको बताऊंगा, परेशान मत होना। सो, यहां पे जरा रीड करते हैं क्या लिखा है। If triangle is equilateral then it is equiangular. तो यहां पे दो स्टेटमेंट है बच्चों और उनके बीच में if then है। So if triangle is equilateral then it is equiangular. तो यहाँ पे दो स्टेटमेंट दिया है, तो सबसे पहले हमारा स्टेटमेंट होगा लेट पी और क्यू। तो बच्चों यहाँ पे पी क्या है? ट्रायंगल इज इक्विलेटरल. फिर दूसरा क्या आ जाएगा? ट्रायंगल इज इक्विएंगुलर. ठीक है बच्चों, सो ट्रायंगल इज इक्विलेटरल और ट्रायंगल इज इक्विएंगुलर, ये दो स्टेटमेंट है। अब मुझे इनका लिखना है सिंबॉलिक फॉर्म। तो बच्चों आपका सिंबॉलिक फॉर्म कैसे आएगा, देखो सभी लोग, सिंबॉलिक फॉर्म। सो जैसे यहां पे इफ और then आ गया तो पहले आपको इसका एरो दे देना है, ठीक है बेटा, एरो देना है। If then आ गया मतलब एरो देना है, क्योंकि एक conditional statement कॉन्सेप्ट है। अब इसमें जो पहला स्टेटमेंट है जो ये इफ के बाद होता है वो हमेशा पहले लिखते हैं, then के बाद बाद में लिखते हैं। सो इफ के बाद कौन है बेटा, ध्यान देना ये बात, कभी कभी क्या होता है इफ बाद में दे देते हैं, then पहले लिख देते हैं।
तो बच्चों के दिमाग में यह बात रहती है कि जो पहले उसको पहले लिखो, जो बाद में उसको बाद में लिखो। नहीं, गलत बात, गलत बात, ऐसा नहीं है। हमेशा एक चीज याद रखो, जो स्टेटमेंट पहले है बेटा उसको पहले लिखना है, जो बाद में है बाद में। ये बात को ध्यान में मत रखना है, ध्यान इसमें देना कि जो इफ के बाद है वो पहले लिखना है, इफ के बाद को पहले लिखना है बच्चों। सो इफ के बाद कौन है? Triangle is equilateral. If के बाद कौन है? Triangle is equilateral. सो अगर ट्रायंगल इज इक्विलेटरल ये इफ के बाद है तो हम क्या लिखेंगे पहले? पी, फिर देन के बाद वाले को हम क्या लिखेंगे बाद में, मतलब इक्विलैंगुलर को क्यू। देखा इसका सिंबॉलिक फॉर्म क्या हो गया बच्चों? पी इंप्लाइज दैट क्यू। चलो next, so it is not true बोले या इट इज फॉल्स बोले, दोनों का मीनिंग सेम होता है बच्चों। इट इज नॉट ट्रू बोले या इट इज फॉल्स बोले, दोनों का मीनिंग क्या होता है यहां पे? सेम। तो कंफ्यूज थोड़ा भी नहीं होना। यहां पर सबसे पहले हम लोग करेंगे लेट। किसको लेट करें? तो बच्चों याद रखना, इट इज नॉट ट्रू या इट इज फॉल्स, ये हमेशा किसका रोल प्ले करते हैं? निगेशन का। तो स्टेटमेंट में कहीं पर भी इट इज नॉट ट्रू आ जाए, राइट, या इट इज फॉल्स आ जाए, तो समझ जाना वो निगेशन का रोल प्ले कर रहा है। बच्चे किसका रोल प्ले कर रहा है? निगेशन का। मतलब ये तो निगेशन हो गया। तो दैट के बाद जो भी होता है वही होता है स्टेटमेंट। सर इसमें मतलब एक ही स्टेटमेंट है? हाँ बेटा, इसके अंदर एक ही स्टेटमेंट है। इट इज नॉट ट्रू या इट इज फॉल्स, ये स्टेटमेंट नहीं है, ये आपके निगेशन का रोल प्ले करते हैं। बात समझ आ रहा है? ये किसका रोल प्ले करते हैं बच्चों? निगेशन का। सो यहां पे क्या करेंगे, सबसे पहले लिखेंगे let P I is a real number. अब इसके अंदर एक ही स्टेटमेंट है तो डायरेक्टली आप लिख लो सिंबॉलिक फॉर्म। तो बच्चों ध्यान देना, मैंने क्या बोला, इट इज नॉट ट्रू, ये है negation. It is not true मतलब क्या है बच्चों? निगेशन। और उसके बाद क्या लिखा है, I is a real number. और I is a real number को मैं किससे रिप्रेजेंट कर रहा हूं? जी हां, पी से। मैं किससे रिप्रेजेंट कर रहा हूं बच्चों? पी से। तो निगेशन के बाद क्या आएगा? पी। तो बताओ इसका सिंबॉलिक फॉर्म क्या हो गया? निगेशन पी। देखा, कभी कभी लोग परेशान हो जाते हैं, sir it is not true को स्टेटमेंट ले लेते हैं। नहीं बेटा, इट इज नॉट ट्रू आ जाए कहीं पर भी या इट इज फॉल्स लिखा हो कहीं पर भी, समझ जाना वो आपका निगेशन होता है। क्या होता है बेटा? निगेशन। चलो बढ़िया, नेक्स्ट क्वेश्चन जैसा कि आपको सामने दिया है, even though it is not cloudy then it is still raining. Then नहीं बोला, sorry, even though it is not cloudy it is still raining. सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे बच्चों, यहां पे लेट करेंगे पी और क्यू। सो आप लोगों को मैंने बताया है कि ये पहला स्टेटमेंट होगा और ये दूसरा स्टेटमेंट होगा।
सो पहला स्टेटमेंट दूसरे स्टेटमेंट के बीच में क्या है? कॉमा। और आप सभी को पता है कि अगर पहले स्टेटमेंट दूसरे स्टेटमेंट के बीच में कॉमा है तो कॉमा किसका रोल प्ले करता है? मैंने बताया ये बात कि सर एंड आ जाए, बट आ जाए, कॉमा आ जाए, येट मिल जाए कहीं पे, या वाइल मिल जाए, ध्यान देना, and but comma while yet, ये बंदे कहीं पर भी आ जाएँगे, समझ जाना वो एंड का ही सिंबल होता है। तो पहले स्टेटमेंट लेट कर लेते हैं। अब जो पहला स्टेटमेंट है बच्चों, उसने क्या लिखा है? Even though it is not cloudy, उसने नॉट यूज किया है, गलत बात। हम जब कभी भी स्टेटमेंट कंसीडर करेंगे तो बच्चों हमेशा पॉजिटिव ही कंसीडर करेंगे। तो हम यहां पे क्या लिखेंगे? इवन, जो पॉजिटिव का मतलब क्या होता है अभी समझेगा आपको। इवन दो इट इज, तो वहां पे नॉट है ना, तो आप मत लिखो, आप पॉजिटिव स्टेटमेंट लिखो, मतलब even though it is cloudy. बात समझ में आ गया? और क्यू क्या हो जाएगा? इट इज स्टिल रेनिंग। देखा बच्चों आपने, तो क्वेश्चन के अंदर इट इज नॉट क्लाउडी दिया था, क्वेश्चन के अंदर इट इज नॉट क्लाउडी दिया था, लेकिन अपने को तो पॉजिटिव लेट करना है, पॉजिटिव स्टेटमेंट, तो नॉट बीट नहीं होना चाहिए, एकदम बढ़िया सा सिंपल होना चाहिए, इट इज क्लाउडी। चल भाई अभी अपन लिखते हैं सिंबॉलिक फॉर्म, एक एक करके। पहले क्या लिखा है? Even though it is not cloudy, so it is cloudy को हमने पी लिया। बच्चों ध्यान देना, इट इज क्लाउडी को हमने क्या ले लिया? पी। बात समझने की एकदम बढ़िया तरीके से कोशिश करो। इट इज क्लाउडी को हमने क्या ले लिया? पी। पर यहां पे बोला है नॉट क्लाउडी, तो नॉट यहां पे किसका रोल प्ले करता है? निगेशन का, इसलिए यहां पे क्या आएगा? Negation P. देखा आपने, किसी को छोड़ना नहीं है, टेंशन मत लो कि सर आपने नॉट क्लाउडी नहीं लिया तो क्या वो नॉट रहेगा कि नहीं रहेगा। अरे रहेगा, क्यों नहीं रहेगा? जब क्वेश्चन में नॉट आ गया तो कहीं पर भी जाएगा वो नॉट रहेगा ही। सो, अगर आप इसको सिंबल में कन्वर्ट करते हो तो उसको सिंबल के हिसाब से बनाओगे तो नॉट मतलब क्या हो गया? निगेशन। तो इट इज क्लाउडी है पी, तो नॉट क्लाउडी क्या हो जाएगा? Negation P. अब बेटा क्या मिल गया इधर? कॉमा, और कॉमा क्या बोलता है? मैं हूं एंड। कॉमा क्या बोलता है बेटा? मैं हूं एंड। देखा आपने, एंड आ गया। अब उसके बाद क्या मिला? It is still raining. So my dear students, it is still raining मतलब क्या होता है? क्यू। करेक्ट। देखा आपने। सो क्वेश्चन आपके एग्जाम में ऐसे कोई भी तीन स्टेटमेंट दे देंगे और बोलेंगे कि भाई कन्वर्ट करो उसे सिंबॉलिक फॉर्म में। देखो कितना आसान होता है, राइट? इतने आसान तरीके से कौन ही बताएगा, मैं हूं ना, मैं बताऊंगा। यस, देखा बच्चों आपने, क्लियर? ऐसे तीन क्वेश्चन हो गए। चलो बाकी क्वेश्चन भी फिनिश करते हैं एक एक करके। पहला क्वेश्चन, <clears throat> मतलब question number four, let milk is white, then क्या बोला, इफ एंड ओनली इफ। याद है मेरे लाल, मेरे पीले, मेरे नीले, इफ एंड ओनली इफ का मतलब क्या था सर? बाय कंडीशनल, मतलब दोनों साइड एरो, दोनों साइड एरो। देन क्या बोला है second statement, the sky is not blue. अपने को फर्क नहीं पड़ता, हमको तो पॉजिटिव लेट करना है। तो सबसे पहले क्या लेट कर लेते हैं, let P, milk is white, let Q. चलो जल्दी बोलो फटाफट क्या होगा, तुम लोग बोलो, मैं तुमसे पूछता हूं कि बताओ क्यू क्या होगा, जल्दी भाई मैं वेट कर रहा हूं। यस, सही बोला, सही बोला, द स्काई इज ब्लू, क्योंकि आपको समझ में आ गई बात कि अपने को कुछ भी हो जाए स्टेटमेंट को पॉजिटिव ही लेट करना है। तो पहला स्टेटमेंट है मिल्क इज व्हाइट, तो हो गया पी। दूसरा था the sky is not blue, लेकिन लेट करते समय हम क्या लिखेंगे, द स्काई इज ब्लू। अब लिखते हैं सिंबॉलिक फॉर्म। चल भाई सिंबॉलिक फॉर्म, तो मिल्क इज व्हाइट मतलब पी। बच्चों इफ एंड ओनली इफ मतलब क्या होता है याद है ना, double side arrow, right, by conditional statement. फिर the sky is not blue, तो स्काई इज ब्लू को हमने लिया है क्यू। बात समझने की कोशिश करो सभी लोग, स्काई इज ब्लू को हमने लिया है क्यू, तो नॉट ब्लू बोला मतलब क्या हो जाएगा, yes the sky is blue को हमने लिया है क्यू, तो नॉट नॉट ब्लू क्या आएगा बच्चों, निगेशन क्यू। देखा, तो नॉट आ गया मतलब देखो क्यू मतलब sky is blue, not blue आ गया मतलब यहां पे क्या लगा देंगे, निगेशन। देखो अभी सभी लोग एकदम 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 बहुत ही सिंपल वे से बता रहा हूं, बताने बाद में बोलना नहीं। चल भाई बढ़िया है, वाह क्या बात है, क्या बात है। आई होप सबको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, आसान है ये। चलो आप ही आंसर दे लो सभी लोग। स्टॉक प्राइसेस बच्चों, stock prices are high if and only if stocks are rising. यहां पे इसको ले लो पी, इसको ले लो क्यू, तो डायरेक्टली मैं लिखता हूं सिंबॉलिक फॉर्म, आप लोग लेट कर लेना, ठीक है बच्चों? हाँ सर ठीक है, कोई बात नहीं। डायरेक्टली सिंबॉलिक फॉर्म क्या आ जाएगा, स्टॉक प्राइसेस आर हाई, तो ये हो गया P, if and only if मतलब double implies stocks are rising, that is your Q. देखा इसमें कुछ भी नहीं था बच्चों, इसमें कुछ भी नहीं था, एकदम चिंदी क्वेश्चन, यस एकदम से चिंदी क्वेश्चन मिला आपको। क्लियर? चल बढ़िया है।
एकदम बढ़िया चल रहा है, बहुत मजा आ रहा है आप लोग को। मुझे आई होप कि सभी लोग को समझ में आ रहा होगा, कोई टेंशन की बात नहीं है। अभी आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। एक मिनट, अगले क्वेश्चन में थोड़ा सा हमने मिस कर दिया है क्वेश्चन। हाँ यार देखो, चल भाई बता इसका आंसर क्या होगा। If Qutub Minar is in Delhi then Taj Mahal is in Agra. इसको ले लो पी, इसको ले लो क्यू। अब यहां पे इफ देन बोला है, इसका मतलब सिंगल इंप्लाइज होगा, मतलब ये conditional statement का कॉन्सेप्ट है। बच्चे किसका कॉन्सेप्ट है? conditional statement का। तो Qutub Minar is in Delhi को हमने ले लिया P, Taj Mahal is in Agra को हमने ले लिया क्यू, और यहां पे इफ देन है तो इंप्लाइज हो गया। सो पहले क्या होगा पी, बाद में क्या होगा क्यू। चल भाई पी इंप्लाइज दैट क्यू, ये हो गया आपका आंसर, ये हो गया बच्चों आपका आंसर। आई होप सभी को ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, राइट। तो बच्चों इस तरीके से हमने ये वर्बल फॉर्म से सिंबॉलिक फॉर्म में कन्वर्ट करना सीखा, एकदम आसान भाषा में। पर एग्जाम में आते हैं, आप ये नहीं बोल सकते सर ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, इतने आसान क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। बेटा जब आता है तो सब कुछ आसान ही लगता है। कोई नहीं, चलो अगला सवाल ये रहा आपके कंप्यूटर स्क्रीन पर। क्या लिखा है मेरे लाल? एक्सरसाइज 1.4 का ही क्वेश्चन है। क्या बोला है? Find the truth values of each of the following statement. हमें क्या निकालना है? ट्रुथ वैल्यू। चलो स्टार्ट करते हैं। तो बच्चों ट्रुथ वैल्यू निकालने के लिए हो सकता है कि आपको सिंगल स्टेटमेंट भी मिल जाए और कंपाउंड स्टेटमेंट भी मिल जाए। सिंगल बोला मतलब सिंगल, कंपाउंड बोला मतलब दो या दो से ज्यादा स्टेटमेंट भी हो सकते हैं। तो सिंगल स्टेटमेंट की ट्रुथ वैल्यू आप डायरेक्टली बोल देते हो, हाँ भाई ये ट्रू है ये फॉल्स। मैं बोलूं Mumbai is in Maharashtra, sir true, खत्म बात यहीं पे खत्म। लेकिन जब दो या दो से ज्यादा स्टेटमेंट आएंगे तो एक प्रॉपर प्रोसीजर फॉलो करो कि गलती कभी ना हो। बात समझ आ रहा है? जब आप प्रोसीजर फॉलो करोगे तो गलती कभी नहीं होगी। तो सर प्रोसीजर क्या है? तो सबसे पहले इसको कन्वर्ट करो सिंबॉलिक फॉर्म में, उसके बाद हर एक सिंबल्स की, हर एक स्टेटमेंट की ट्रुथ वैल्यू लिखो। एंड ट्रुथ वैल्यू लिखने के बाद मेरे प्यारे बच्चों, जो हमने पांच टेबल रट्टा मारे हैं, आप जो भी समझो यार, बोलो कौन से पांच टेबल बेटा? And, or, not, if then, if and only if, yes, उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। चलो स्टार्ट करते हैं। तो आप सभी को पता है इट इज नॉट ट्रू, ये किसका रोल प्ले करता है? निगेशन का। यहां पे कितना स्टेटमेंट है सर? एक ही है। Three minus seven i is a real number. चलेगा? दुख जाओ सबर करो, मुझे पता है एकदम जोश में आ गए होगे आप लोग। <laughs> तो लिखो पहले सिंबॉलिक फॉर्म।
बच्चों सिंबॉलिक फॉर्म कैसे लिखेंगे हम लोग, आप सभी को पता चल गया है कि सबसे पहले इट इज नॉट ट्रू को लिखते हैं बच्चों। इट इज नॉट ट्रू या इट इज फॉल्स, दोनों का मीनिंग सेम होता है और वो क्या रिप्रेजेंट करते हैं? निगेशन। क्या रिप्रेजेंट करते हैं बच्चों? निगेशन। उसके बाद क्या लिखा है? स्टेटमेंट। स्टेटमेंट कौन है? Three minus seven i is a real number. तो बच्चा लोग three minus seven i is a real number को हम किससे दिखा रहे हैं? पी से। यहां पे क्या हो जाएगा? पी बराबर है। चलो अब जैसे ये आया अपन क्या निकालेंगे? ट्रुथ। वही निकालना है ना, हाँ बराबर। ट्रुथ वैल्यू क्या निकालना है मेरे बच्चों? ट्रुथ वैल्यू। चलो देखते हैं क्या आंसर है। तो पहले निगेशन कॉपी कर लो। अब देखो पी की वैल्यू क्या है। पी यहां पे कौन है बच्चों? Three minus seven i is a real number. क्या three minus seven i real number? अभी आप जवाब दे दो, बाद की बात है, आप ही बोलो क्या three minus seven i is a real number? Yes मेरे प्यारे बच्चों, फटाफट बोलना, देखता हूं कौन जवाब देता है। अरे भाई sir three minus seven i real number कैसे हो सकता है? सोचो सोचो, थ्री माइनस सेवन आई कैसे हो सकता है रियल नंबर? क्योंकि यहां पे आई आ गया मतलब ये इमेजिनरी, और यहां पे थ्री आ गया मतलब रियल। और जब कभी भी रियल और इमेजिनरी साथ में आते हैं तो आपने ग्यारहवीं कक्षा में, ग्यारहवीं या इलेवेंथ क्लास में सीखा है, क्या सीखा है मेरे प्यारे बच्चों? कि जब रियल और इमेजिनरी, देखो आपने ना ये देखो z is equal to a plus b i सीखा हुआ है। A मतलब रियल, बी आई मतलब इमेजिनरी। तो जब रियल और इमेजिनरी साथ में मिलते हैं उसे हम बोलते हैं सी एन। क्या बोलते हैं बेटा? C N. सर सी एन क्या होता है? अबे कॉम्प्लेक्स नंबर। क्या होता है बेटा? Complex number. सो यहां पे रियल और इमेजिनरी दोनों साथ में है। अगर दोनों साथ में है इसका मतलब ये क्या होना चाहिए मेरे बच्चों? Sir complex number. बट ये क्या बोल रहा है? रियल नंबर। झूठ बोल रहा है, मतलब होना चाहिए कॉम्प्लेक्स नंबर, बट ये बोल रहा है रियल नंबर, मतलब ये झूठ बोल रहा है, मतलब ये गलत बोल रहा है, मतलब ये फॉल्स बोल रहा है। तो इसकी वैल्यू क्या है बेटा? फॉल्स। बात समझने की कोशिश करो। क्या three minus seven i real number होता है? नहीं sir, three minus seven i real number नहीं होता, मतलब ये फॉल्स है ना, है कि नहीं? ये फॉल्स है। अगर ये स्टेटमेंट फॉल्स है तो पी के प्लेस में मैंने फॉल्स रख दिया। तो सिंप्लीफाई कर दो, तो निगेशन ऑफ फॉल्स, याद है नॉट का टेबल, टेबल नॉट का क्या बोलता है कि निगेशन ऑफ ट्रू करते हो तो फॉल्स आता है, निगेशन ऑफ फॉल्स करते हो तो ट्रू आता है। तो वैसे ही निगेशन ऑफ फॉल्स क्या हो जाएगा बच्चा लोग? ट्रू। निगेशन ऑफ फॉल्स क्या हो जाएगा मेरे लाल? ट्रू। आई होप सभी को समझ में आ गया होगा। बढ़िया है। अगला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने। चलो भाई देखते हैं किसको नॉलेज है। अब यहां पे नॉलेज मैटर करता है।
थोड़ा सा इसको मैं इसका साइज इंक्रीज करता हूं। हाँ चलो भाई फटाफट, नीचे कोई क्वेश्चन नहीं, हाँ बराबर। चलो देखते हैं किसको समझ में आता है। सो सॉल्यूशन पहले देखो स्टेटमेंट किससे है। सो इफ बोला मतलब यहां पे conditional statement है। A joint venture is a temporary partnership, then discount on purchase is credited to the supplier. यहां पे दो स्टेटमेंट है बच्चों, let statement P and statement Q। बोलो P क्या होगा? Joint venture is a temporary partnership. चलो भाई फटाफट बोलो, नॉलेज अपना यूज करो, ट्रू है कि फॉल्स, बाद में बोलना नहीं मैंने बताया नहीं। चलो Q, discount on purchase is credited to the supplier. चलेगा? तो हम लोग क्या लिखते हैं बच्चों, पहले सिंबॉलिक फॉर्म। चलो फटाफट सिंबॉलिक फॉर्म पहले लिख लो, उसके बाद ट्रुथ वैल्यू निकालते हैं। तो आप सभी को पता है इसके अंदर कोई नॉट बीट नहीं दिया, डायरेक्ट डायरेक्ट स्टेटमेंट है। सो पहला स्टेटमेंट यहां से यहां तक है, दूसरा स्टेटमेंट यहां से यहां तक है। इफ और देन है, इसका मतलब बीच में क्या आएगा, इंप्लाइज। बच्चों इफ देन है, इसका मतलब बीच में क्या आएगा, इंप्लाइज। सोचो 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 जरा। और इफ देन है तो बीच में आएगा इंप्लाइज। इफ के बाद वाला जो भी लिखा होता है वो होता है पी, मतलब उसको पहले लिखते हैं, और देन के बाद जो भी लिखा होता है उसको हम बाद में लिखते हैं, मतलब क्यू लिख दिया। तो बच्चा लोग यहाँ पे अपना स्टेटमेंट क्या हो गया, सिंबॉलिक फॉर्म क्या हो गया, पी इंप्लाइज दैट क्यू, क्योंकि इफ के बाद जो भी आएगा वो क्या होगा मेरे प्यारे बच्चों, पी, और देन के बाद जो भी होगा वो क्यू होगा। ठीक है, चलो अभी लिखते हैं ट्रुथ वैल्यू। ट्रुथ वैल्यू क्या है सर इसके अंदर, चलो पी देखते हैं। पी क्या बोला है बच्चों, joint venture is a temporary partnership. क्या सच है ये बात? जॉइंट वेंचर, क्योंकि पी यहां पे क्या है, joint venture is a temporary partnership. क्या ये बात सच है मेरे बच्चों? जल्दी बोलो फटाफट, क्या ये बात सच है? यस सच है यार, तुम लोग क्या कर रहे हो, पढ़ाई नहीं कर रहे हो तुम लोग यार, अकाउंट थोड़ा सा ध्यान दो। So joint venture is a temporary partnership, true.
ये जॉइंट वेंचर टेम्परेरी पार्टनरशिप होता है। फिर इंप्लाइज क्यों बोलते हैं, discount on purchase is credited to the supplier. अच्छा बेटा, discount on purchase is credited to the supplier, क्या परचेज पे जो डिस्काउंट होता है वो सप्लायर में आता है? नहीं, ये फॉल्स है, ये फॉल्स है। तो ये देखो, ये आपके नॉलेज के ऊपर है यार, जब आपको पता ही नहीं रहेगा कि ये सारी चीजें ऐसी होती हैं। देखो कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं कि आपको देखो, देखो मैं आपको सब कुछ बता दूंगा कि इसको सिंबॉलिक फॉर्म में कैसे लिखना है, एवरीथिंग, लेकिन ट्रू और फॉल्स लिखने के लिए आपको उसका ज्ञान होना चाहिए, उसका नॉलेज होना चाहिए, उसके बारे में पता होना चाहिए। अगर पता रहेगा तो ही तो कर पाओगे ना, इसीलिए तो मैं सिखा रहा हूं आपको, सीख लो अभी, समझ लो क्या है यहाँ पे कि joint venture is a temporary partnership, yes sir true है। और जो आपका डिस्काउंट होता है ये purchase it is credited to the supplier, no false, correct. चलो तो उस केस में ये हो गया टीएफ। अरे ये क्या मिला, ओए ये क्या हो गया भाई, क्या हो गया? इंप्लाइज क्या बोलता है, पहला ट्रू होना चाहिए, दूसरा फॉल्स। बेटा इंप्लाइज क्या बोलता है, पहला ट्रू होना चाहिए, दूसरा फॉल्स। अगर पहला ट्रू दूसरा फॉल्स, समझ के लेना मैं जो बोलने वाला हूं, पहला ट्रू दूसरा फॉल्स, तो आंसर आता है फॉल्स। देखा आपने, सिंपल टीएफ है तो F, otherwise true. Last lecture में मैंने यही तो बताया था, मैं फिर से रिपीट कर दे रहा हूं, सबको रिपीट करो, टेंशन मत लो बच्चों। नॉट क्या बोलता है, ट्रू है तो निगेशन निकालने पे फॉल्स आएगा और फॉल्स है तो ट्रू आएगा। और में क्या होता है, एक भी ट्रू है तो आंसर ट्रू आएगा, अदरवाइज फॉल्स। एंड में क्या होता है बच्चों, दोनों ट्रू रहेगा तो ही आंसर ट्रू आएगा, नहीं तो नहीं, मतलब अदरवाइज फॉल्स। अगर दोनों स्टेटमेंट ट्रू है ना, देखो पहला स्टेटमेंट ट्रू दूसरा स्टेटमेंट ट्रू, तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, ट्रू, अदरवाइज फॉल्स। कंडीशनल या इफ देन जिसके आप बोलते हो, उसमें कैसा होता है, पहला ट्रू होना चाहिए दूसरा फॉल्स। अगर पहला ट्रू दूसरा फॉल्स है तो ही हमारा आंसर फॉल्स आता है। बात समझने की कोशिश करो, पहला ट्रू दूसरा फॉल्स तो ही आंसर फॉल्स आएगा, पहला ट्रू दूसरा फॉल्स तो ही आंसर फॉल्स आएगा, अदरवाइज कुछ भी आ गया आंसर ट्रू। टीएफ के केस में ही आंसर फॉल्स आता है, अदरवाइज कुछ भी आएगा बच्चों आंसर क्या लिखना आपको, ट्रू। समझ गए बात? चलो बढ़िया है। तो फाइनली इसका आंसर मुझे क्या मिल गया बच्चों, फॉल्स। वेरी गुड। चलो दोनों क्वेश्चन हो गए, यस। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ा जाए, क्या लिखा है, ये भी लगभग सेम क्वेश्चन है, और अगर आप ध्यान से देख रहे होगे यहां पर तो थोड़ा सा इस क्वेश्चन को भी मैं हल्का सा इफ एंड ओनली बोला है ना।
चल भाई चल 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 जल्दी से जल्दी। Every account is free to apply his own accounting rules. अरे वाह, बहुत, सॉरी एवरी अकाउंटेंट है, sorry sorry sorry, every accountant is free to apply his own accounting rules if and only if machinery is an asset. क्या बात है, अब बताओ जल्दी से जल्दी इसका जवाब दे दो। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे बच्चों, लेट करेंगे। बोलो यहां पे लेट क्या करेंगे, let P, every accountant is free to apply his own accounting rules and Q क्या होगा बच्चों, मशीनरी इज एन असेट। ठीक है, तो बताओ इसका सिंबॉलिक फॉर्म क्या होगा, जल्दी जल्दी बोलो फटाफट बच्चों, जल्दी से जल्दी। इसका सिंबॉलिक फॉर्म क्या होगा, पी होगा। यहां पे directly if and only if दे दिया, सोचो मत, इफ एंड ओनली इफ मतलब ये डबल कंडीशनल होगा एंड उसके बाद क्या हो जाएगा, क्यू। करेक्ट है, इतना बढ़िया है। अब क्या लिखना है इसकी ट्रुथ वैल्यू। तो चलो जल्दी जल्दी फटाफट फिनिश करते हैं इसको हम लोग बच्चों। क्या हो जाएगा जल्दी जल्दी बताओ, इसकी जो ट्रुथ वैल्यू होगी बोलो क्या मिलेगा, P. Every accountant is free to apply his own accounting rule. क्या सच है? अबे झूठ बोलता है क्या, सबको अपना अकाउंटिंग रूल बनाने का रूल दे देंगे? नहीं, ऐसा नहीं होता है। फॉल्स है, पहला तो फॉल्स है definitely. Double implies that Q, Q क्या है, machinery is an asset, correct भाई मशीनरी तो असेट है, मतलब ये क्या हो गया आपका ट्रू। सो यहां पर हमारा जो पहला स्टेटमेंट है बच्चों यहां पे क्या है, ट्रू है, सॉरी पहला स्टेटमेंट यहां पे क्या है, फॉल्स है, और जो दूसरा स्टेटमेंट है वो ट्रू। क्योंकि ध्यान देना कोई भी अकाउंटेंट की बात करेंगे तो वो अपने हिसाब से अकाउंटिंग रूल अप्लाई नहीं कर सकता, जो डिसाइड हुआ है जो बना है वही अप्लाई कर सकता है। लेकिन मशीनरी असेट है, हाँ भाई ये तो असेट है। अब ये डबल इंप्लाइज, तो सर डबल इंप्लाइज क्या बोलता है, सेम सेम ट्रू, मतलब एफ एफ रहेगा तो आंसर ट्रू आएगा, टी टी रहेगा तो आंसर ट्रू आएगा, लेकिन सर यहां पे तो सेम सेम नहीं है, मतलब आंसर क्या आएगा, फॉल्स। बच्चों इसका आंसर क्या मिलेगा, फॉल्स। आई होप सभी को यह समझ में आ गया होगा। बढ़िया है, चलो आगे बढ़ते हैं। इंपॉर्टेंट मतलब कभी कभी क्या, कई बार ये नीदर नॉर वाला कॉन्सेप्ट दे देते हैं। चलो भाई नीदर नॉर वाला क्वेश्चन दे देते हैं, थोड़ा सा इसका स्पेस बड़ा करते हैं। हाँ वेरी गुड, अभी आप सभी को दिखाई भी दे रहा होगा। सो यहां पे नीदर नॉर बोला ना, देखो मैं आपको सही बोल रहा हूं, ज्यादा सोचो मत, थोड़ा सा आप समझोगे अपने आप आ जाएगा, बट सोचो मत ज्यादा। यहां पे पी लेट कर लो, क्यू लेट कर लो। पी क्या लिखो, पहला स्टेटमेंट 27 is a prime number and divisible by 4, मतलब 27 is divisible by 4। बस हमेशा पॉजिटिव लेट कर लो, नीदर को मत ध्यान दो और नॉर को भी मत ध्यान दो, टेंशन मत लो, नीदर को मत ध्यान दो, नॉर को भी मत ध्यान दो। बताता हूं मैं क्या होता है, समझो जरा। So 27 is a prime number, neither 27 is a prime number nor it is, uh, nor it is divisible by 4. तो हमने PQ लेट कर लिया। अब हमेशा इसका लिखो सिंबॉलिक फॉर्म। बच्चों सिंबॉलिक फॉर्म ये सबसे इंपॉर्टेंट है चीज है, ध्यान देना। कई लोग कंफ्यूज होते हैं सर नीदर नॉर में क्या, तो ध्यान देना नीदर नॉर मतलब ना ही ये करना है ना ही ये करना है, मतलब 27 ना तो प्राइम नंबर है एंड, uh, ना तो बोल सकते हैं कि हम लोग वो डिविजिबल बाय 4 है। समझिए बात, समझो जरा मैं क्या बोलना चाह रहा हूं, मीनिंग समझो एक बार, खुद ही समझने की कोशिश करो, हिंदी में उसको समझो कि क्या हो सकता है उसका मतलब। Neither 27 is a prime number nor divisible by 4। तो 27 एक ऐसा नंबर है जो कि ना तो प्राइम नंबर है और ना ही वो, अ, 4 से डिवाइड होता है। तो बात समझे यहां पे क्या हुआ, एंड आएगा बीच में, तो ये नॉर मतलब और मत समझ लेना, और मतलब और लिख के देगा, और सिर्फ और ही लिख के देगा। तो नॉर मतलब क्या आएगा बेटा, एंड। अब नीदर बोल दिया मतलब पहला स्टेटमेंट उसके पहले निगेशन, और नॉर बोला डिविजिबल बाय 4 मतलब दूसरा स्टेटमेंट उसके बाद भी आएगा निगेशन। देखा आपने बेटा, एकदम सिंपल कॉन्सेप्ट। तो नीदर नॉर में दोनों स्टेटमेंट में निगेशन होता है, बीच में एंड, बात खत्म। समझ लो इस बात को, नीदर नॉर में क्या होता है, दोनों पे निगेशन होता है, मतलब दोनों चीजें नहीं है, इसका मतलब ये होता है दोनों पॉसिबल नहीं है। नीदर नॉर का मतलब ये होता है, और बीच में क्या होगा, एंड। मैंने क्या बोला, दोनों पॉसिबल नहीं है, हमने दोनों बोला ना, दोनों बोथ, तो बोथ में एंड ही आएगा। अगर मैं ऐसा बोलता either of them is not possible, तब वहां पे और आता, बट नीदर नॉर का मीनिंग ही होता है कि दोनों पॉसिबल नहीं है, राइट। चलो, सो पहला स्टेटमेंट था 27 is a prime number, but neither बोल दिया इसलिए negation P, not divisible by 4 बोल दिया इसलिए निगेशन क्यू। चलो निकालते हैं ट्रुथ वैल्यू। ट्रुथ वैल्यू तो बच्चों ट्रुथ वैल्यू ध्यान देना, निगेशन कॉपी किया। पहले हम बात करते हैं पी के बारे में। पी यहां पे क्या दिया है, 27 इज अ प्राइम नंबर। क्या 27 प्राइम नंबर है? नो सर, 27 प्राइम नंबर नहीं है, क्योंकि 27 3 से डिवाइड होता है, राइट ना, 3 9 से 27, 9 से होता है, 9 3 से 27। तो, अ, प्राइम नंबर एक ऐसा नंबर होता है जो खुद से डिवाइड हो या तो 1 से, बाकी किसी और नंबर से डिवाइड नहीं होना चाहिए। और 27 3 से डिवाइड होता है, 9 से होता है, इसका मतलब बाकी डिफरेंट नंबर से हो रहा है। यहाँ पे पी क्या है, फॉल्स, क्योंकि वो प्राइम नंबर नहीं है तो झूठ बोल रहा है ना, फॉल्स है। एंड निगेशन, क्या 27 4 से डिवाइड होता है? मतलब 4 के टेबल में 27 कहीं आता है? नहीं आता, ये भी झूठ बोल रहा है।
27 is not divisible by 4, yes सही, इज डिविजिबल बाय 4 मतलब नो, ये झूठ बोल रहा है, मतलब यहाँ पे क्या आएगा? फॉल्स। बात समझने की कोशिश करो। 27 प्राइम नंबर नहीं, सॉरी प्राइम नंबर है क्या सर? नहीं है, मतलब आंसर फॉल्स है। 27 4 से डिवाइड होता है? नहीं सर, झूठ बोल रहा है तो फॉल्स। देखा आपने, सिंपल। तो सिंप्लीफाई करो, निगेशन ऑफ फॉल्स क्या होता है? ट्रू, बीच में एंड, निगेशन ऑफ फॉल्स क्या हो जाएगा? ट्रू। और आप सभी को पता है एंड क्या बोलता है, अगर दोनों स्टेटमेंट ट्रू है तो आंसर ट्रू आएगा, बात खत्म। एंड क्या बोलता है बेटा, अगर दोनों स्टेटमेंट ट्रू है तो आंसर ट्रू आएगा, अदरवाइज फॉल्स। चलो बढ़िया है। चलो question number fifth, 3 is a prime number and odd number. तो आप सभी को पता है, डायरेक्टली मैं इसका ट्रुथ वैल्यू लिखता हूं या इसका सिंबॉलिक फॉर्म पहले। बच्चों लेट करने का काम समझ लो आप करोगे कैसे, क्योंकि 3 is a prime number ये स्टेटमेंट पी होगा and 3 is an an odd number, और 3 को ही बोला है, कंफ्यूज मत होना। तो इसका हम लोग क्या लिखते हैं पहले सिंबॉलिक फॉर्म, ये पी है और ये क्यू है। बच्चों सिंबॉलिक फॉर्म क्या हो जाएगा, जल्दी बोलो फटाफट। पी एंड आया मतलब एंड, फिर क्या आ जाएगा क्यू। अभी क्या आप लोग पहले लुट लेट कर लेना, तो ट्रुथ वैल्यू निकाल लिखते हैं हम लोग। तो बताओ पी ट्रू है कि false? 3 is a prime number, yes, क्योंकि 3 एक ऐसा नंबर है जो खुद से डिवाइड होता है तो 1 होता है। 3 is a prime number, correct, सही बोला है, true. 3 is an odd number, क्या 3 ऑड नंबर भी है? हाँ सर, 3 प्राइम भी है और ऑड भी है, क्योंकि आपका 3 2 से डिवाइड नहीं होता। कोई भी नंबर अगर 2 से डिवाइड नहीं होता उसे हम क्या बोलते हैं? Odd number, yes. तो दोनों स्टेटमेंट ट्रू है। और एंड क्या बोलता है? दोनों ट्रू है, तो आंसर क्या आएगा? ट्रू, अदरवाइज फॉल्स। चल भाई बराबर हो गया इतना। सो गाइस हमने 1.4 के दो क्वेश्चन कर दिए फिनिश्ड। आई होप सभी को अच्छे से समझ में आ गए होंगे कि अलग-अलग टाइप के क्वेश्चन को सिंबॉलिक फॉर्म में कैसे लिखते हैं, साथ ही साथ और ट्रुथ वैल्यू कैसे निकालते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, सो आज के लेक्चर में हम इतना ही करते हैं और जब मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में तो कंटिन्यू करेंगे इसी के आगे के क्वेश्चन। बट जाने से पहले रुक जाओ, रुक जाओ, रुक जाओ, पहले जाने से पहले फटाफट वीडियो को लाइक कर दो, शेयर करो। अरे यार सब्सक्राइब नहीं कर रहे यार, लोगों को शेयर नहीं करो, गलत बात। इतना देखो, इतना बेहतरीन तरीके से मैं आपको सब कुछ सिखा रहा हूं, तो आपका सपोर्ट चाहिए, आपका प्यार चाहिए, और आपका सपोर्ट कैसे बनेगा? यस, ठीक है, चलो सो मिलते हैं गाइस नेक्स्ट लेक्चर में। Bye bye students.